तो स्टुडेंट्स, स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल, कॉमर्स भारती में मैं विखास भारती आज आपके लिए लेके आया हूँ CA Foundation Partnership Account, Chapter No.8 की Unit No.1 इस Chapter के Numerical Questions स्टार्ट करवाने से पहले मैं आपको बता दूँ, मैंने Profit and Loss Appropriation Account क्या है जो इस Chapter की Starting में ही आप से पूछा जाएगा Profit and Loss Appropriation Account कैसे Maintain होता है इसमें कौन-कौन सी बातें Consider की जाती है आपकी Capital कितने टाप की होती है Fixed and Flactuating Fixed Capital और Flactuating Capital का Treatment कैसे किया जाएगा और Interest on Capital और Interest on Drawing की Valuation और उनकी Accounting Treatment की सभी वीडियोज को Description में डाला हुआ है तो एहने जाएए Description Box में इस Chapter से Related सभी चौटिकल पार्ट को Complete केजिए After that आप Practical Motion पहिए आगर आप सभी के सभी चौटिकल पार्ट को अच्छी तरह देख चुके है और Concept क्लियर कर चुके है तो अब हम बीना टाइम खराब किये Numerical Quotions one by one start करते है तो Students Profit and Loss Appropriation Account क्या होता है और ये किस तरह आप Maintain करते हैं और इसमें कौन-कौन से content generally आप यूज करते हो ये सबी मैंने आपको बदाया अब हम Partnership Account CA Foundation के Chapter No.8 के Numerical Quotions करने जा रहे हैं जो मेना first e-restriction होगी वो आपकी Profit and Loss Appropriation Account से related होगी तो चलिए करते हैं start देखिये A and B start business on January 1st 2016 with capital of 30,000 and 20,000 respectively according to the partnership date B is entitled to a salary B को salary कित्री जेने हैं 500 per month and interest is to be allowed on capital 6% per month okay the remaining profit are to be distributed among the partner in the ratio of 5 ratio 3 during 2016 the firm earned a profit before charging salary to be an interest on capital amounting to 25,000 Profit कितने का हुआ? 25,000 रुपेका during the year A ने कितने निकाले? 8 B ने कितने निकाले? 10,000 किसके लिए? Personal परपच के लिए अब बोलता है सिर्फ आपको 1st case में क्या निकालके देनी है? आपको निकालके देनी है General Entry क्या निकालके देनी है? आपको General Entry चलिए करते हैं Start सबसे पहले अगर हम General Entry के तरफ जाएं तो आपने क्या किया? आपने Salary Zee B को Profit and Loss Appropriation Account in case of profit बन्द है मैंने आपको बताया और Profit and Loss Appropriation Account को रमेंटिर करती है partnership firm किसकी favor में? पार्टनस की favor में तो Profit and Loss Appropriation Account पार्टनसिफ फैर्म के लिए क्या बन जाएगा? Nominal Account इट मिस जितने भी firm के Point Profit से Expedition होंगे काम बेज़ दोगा आपने debit में और जितनी इंकमों की काम पे बेज़ दोगा आपने credit side में समझे ओ मेरी बात को चलिए सबसे पहले B को क्या देनी है? आपको B को देनी है salary 500 पर मर तो I am worry कितना हो गया? 6000 तो फरम के लिए बुरी बात है appropriation account debit to beach debit card account to beach debit card account कितना अगया? 6000 बुरी बात हो में appropriation जाओगा debit अच्छी बात हो में credit होगा 2nd case 2nd में क्या बोता है हो में को interest on debit card देना है partners को तो आपके करना पड़ेगा उसके लिए इततो expenditure दुसरी द्रफ क्याओगी लाइब ईधी, तो इसमें भी अप्रोप्रेशन, नॉमिनल अकांट बुरी बात है, तो मैंने क्या कर दिया, जापट, क्रॉपित अलोज अप्रोप्रेशन अकांट भी तूपिटल अकांट, और तूप, बीज यापिटल अकांट, कितना जाएगा एकी क्यापिटल दे रखे हमें 30,000 उसका 6% कितना बनता है 1,800 एकी क्यापिटल कितने गिवन हमे 20,000 उसका 6% कितना बनता है 12,000 तो टोटली कितना हुआ आफका 3,000 एक चलिए हैं उसके बाद बोद है वो मुझे हैं कि कि फरंगो प्रॉफिट हुए 25,000 और ड्रोइंग तो दिरखिया इंटरस्ट और ड्रोइंग की रेट जब तक आपको गिवन योगी तब तक आप काल्कुलेटर नहीं कर सकते तो टोकल प्रॉफिट कितने हुए 25,000 में से 6 प्लस 3,000 कितने जाए 9,000 तो कितने जाए 16,000 किस में जाएंगे और पार्टनर्स में, किस रेशो में, और रेशो में, तो मैंने प्रॉफिट डिस्टिब्यूट किये, क्या डिगरी, प्रॉफिट और लोज, एप्रो, प्रियेशन अकाउंट यापट, टू, एज कापटल अकाउंट, और टू, भी इज कापटल अकाउंट, किस रेशो में, और रेशो में, क्या की बंधा, 5 रेशो, 3, कितने डिवाइड कर दिये, 16,000, 16,000 का 5 बाई 8, कितने आ आए गई आपका, 10,000, और 3 बाई 8, कितने आएगा आपका, 6,000, यह मैंने क्या कर दी, जर्नल एंट थे, जो मुस्से पोशन अबर, फर्स्ट में बुच यह गई थी, अब चलते हैं हम, second question के दरफ, राम, रहीम and करीम, our partner in a firm, they have no agreement, in respect of profit sharing ratio, it means, आपने partnership deal नहीं बना रखी, मैंने आपको क्या बताया है, in the absence of partnership deal, एक तो आपका partners के between, जो aggregate profit sharing ratio होगा, वो क्या होगा, equal, secondly, जो partners ने partnership firm को, capital को चोल के, advance और जिसको आप loan बोलते हैं, वो दे रहा है, तो उसकी rate क्या होगी 6% पर रहना, अनादर कोईपिटेट में आपके त्रियों नहीं किया जाएगा, in the absence of partnership deal, whatever महां पे partner salary के रिमांट करें आप से, चाहे bonus की, चाहे remontation की, चाहे interest on capital की, ignore, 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 देखिए, तो उसके बार बोलता है, interest on capital, interest on loan, advanced by the partner and remontation, फिर्स्टिफ, राम, who has contributed maximum capital, demand करता है 10%, किसकी capital के अपर interest की, देंगे partnership deal की अपसेल्स में नहीं, तो आप क्या लिक होगे, no interest on capital is paper, due to absence of partnership deal, आगे चलिए, राम, has devoted full time, for running the business and demand salary, वो salary की demand करता है, remaining partner आगे नहीं करते, partnership deal नहीं बनाए गई, तो वो चाहे पूरा दिन partnership परम को दे, फिर भी उसको salary नहीं दी जाएगी, तो आप क्या लिक ह होगे, in the absence of partnership deal, there is no provision in regarding of remuneration, तो यह भी नहीं दोगे, फिर करीम दी मांट, interest on loan, कितने की, 2000 रुपे की, advance buying, at market rate, कितने का है, 12%, उसको कितने परसेंट मिलेगा, 6%, कितने परसेंट मिलेगा, 6%, तो यह यहाँ पर बोलता है, जो वो 2000 रुपे, advance को उसने दिये थे, उसके उपर वो कितने परसेंट की, डिमांड कर रहा था, 12%, तो मैं कितना दे दोगा, 2000 का, कितने परसेंट, 6%, क्योंकि आपका applicable कितना होता है, 6%, तो interest on loan, कितना दिया जाएगा, 120 रुपे, और हुनके between, in the absence, profit share, रेशो जाओगा, partners के between, वो का सर, equally, समझे रो मेरी बात को, यह था मेरा, question number second, अब, यह कोई यहां पर बहुता है, accounts maintain करके दिखाएं, accounts maintain, चलिये, अभी करते है, accounts maintain, question number second, क्या बनाने जाएगा, profit and loss, appropriation account, Particulars, amount, Particulars, amount, Particulars, amount, सबसे बहले, interest on loan, हलाकि मैं बता दू, interest on partner loan, charge अंगे, profit का part होता है, क्योंकि partner को, आप दो तरह से deal करते हो, यह आपका क्या हो गया, partner, इसको दो तरह से deal करोगे, as a, insider, और as a, outsider, insider का होता है, जब partner, partnership firm में, capital introduce करता है, तो वो क्या कहलाता है, insider, और जब partner, partnership firm को advance देता है, जिसको आप loan बोलते हो, और क्या देता है दुसरी ग्रफ, अपनी building, rent, पे, अपनी building, rent, पे, तो क्या बन जाता है, outsider, insider के जितने भी treatment होते हैं, वो किस में जाते हैं, profit and loss, appropriation account में, और outsider के जितने भी आपके treatment होते हैं, उसमें partner, charge against profit का partner जाता है, वो किस में जाएंगे, profit and loss account में, समझ रहे हैं मेरी बात को, तो अब partner, insider और outsider दोनों, अब उसने क्या दिया, उसने advance दिया, उसके ओपर क्या मांग रहा है, वो interest on loan, तो इस case में वो क्या है, outsider, वो किस में treat होगा वो, profit and loss account में, आपको पे किस में करना है, profit and loss, बस यहाँ पर, बट यहाँ पर आपको selected content ही given है, बट यहाँ पर आपको selected item ही given है, तो मैंने यहाँ पर question में, I see AI में, इसको कहाँ पर दिखा दिया, appropriation में, आप जबो तो पहले कौन सा account में टेंट करके आएंगे, profit and loss, इसको pay करके जो बच्चे उपे profit आपके transfer कर दिना, appropriation account में, और उसकी जर्नल एंट्री चाहँ रोगे, profit and loss account, आपके to profit and loss appropriation account, ठीक है, आपको और treatment करना है बोगे जिए, I see AI commit here, आपको follow करना है, तो यह जिए जिए, तो दोनों ही cases में, आपने कितना पे किया, 120 होते हैं, अब मेरे को बोलता है उसके बाद, रिजर्व के रिखा दे, उसने बोला 10% of debisable profit, इस transfer to reserve, अब मेरी बास क्यान से जुनी है, debisable profit का मतलब होता है, यहाँ पे क्या लिखा मैंने, buy net profits as per profit and loss account, कितने profits किये मैंने मुझे, 45,000 के, debisable profit, आपके profit में से सारे expenditure रिखाने के बाद, जो बात नहीं हो गया आप बसते हैं partners के लिए उसको बहुत है debisable profit, अगर मैं बोल देता है, total profit का 10%, तो मैं 45 हजाता देता, अब मैंने debisable का गोला है, मैं 45,000 में 120 हैस कीजिए, मैंने format में बताया था, reserve और donations भी इसका part बनते आपके appropriation का, तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा, to transfer to results, सबसे पहला काम, 45,000, उसमें से कितने गए, 120, कितने बच गए, 44,880, इसका कितने percent, 10%, कितना गया, double four, double eight, अब क्या करूम है, to profits transfer to partners capital account, partners capital account, कौन को नहीं है आपके, ये हैं आपके, राम, रहीम, एंड करीम, राम, रहीम, एंड करीम, पी एसर ना गीवन हो, तो partnership date के absence में, क्या पी एसर होता है, एक्वल, तो आप कैसे distribute करेंगे, एक्वली, 45,000 में से less कर दीजे, less कर दीजे, ये कितना पचा, 40,302 में, 40,302 में को equally दे दिया, कितना कितना है, 13,464, 13,464, and 13,464, ये इन तिनों में कैसे दे दिया हमने, equally दे दिया, त्रियर, ये हमारा था question number, second, अब हम करते हैं, इसी का question number, third, अब देखते हैं, question number, third, A and B, start business on 1st January, 2016, with capital O, 30,000 and 20,000 respectively, according to partnership deal, B को salary देनी है, portion number first के उपकर बेस्ट अबच्छो होगे, question number first में आपने क्या किया था, इसकी सिर्फ चेपर लाइंड रेंग, अब आप इसके क्या करोगे, numerical questions, मैं क्या बना ने जा रहा हूं आपके लिए, profit and loss, appropriation account, भो होती हीजी, ये डपिज साइड, left hand side, ये डपिज साइड, left hand side, और ये credit side, right hand side और ये credit side, right hand side ये मना आधिया account अब चलिए, सबसे पहले मैं एंट्रे की थी profit and loss appropriation account अपे to beach capital account salary paid कितने परिकी थी हमने, 6000 की फिर हमने क्या थी अथा interest on capital A और B को to each capital account and to each capital account interest on capital capital due तो कितने थी? A की थी 1800 और B की थी 1200 profits by net profits as per profit and loss appropriation account कितने अडिया है? 25 अजया है? 25 पाठीजा है, 25 में टे सोला, फिर आपने क्या क्या था? तो प्रोफिट्स, ट्रांसफर्ड, तो पाटनर्स, कापिटल अकाउंट, ए, बी, पच्छेस में से मोगे सोला, पाइब रेशो थ्री, कितना त्याजा, तैन तौज़न्द बार सिक्स, तोटली कितना पनाजा, याँडनी क्या करते ह?, क्या बैर था, कौशिन नumर फास्ट ने मैंने जनर्राइट्स सिखाए, क्या अनर्जाँ अब हम चलते हैं क्या बनाकीतों दिखाए, जो यहां पर पार्टनर के लिए इंकम होगी वह फरम के लिए क्या हो जाएगी लाइटी मैं हमेशा अकाउंट्स फरम के पार्टनर के लिए बनेगा और वो ठीक भी होगा बट वो एक दुखका है क्योंकि सेपरेट एंटेटी कौन साथ के अंडर हमेशा पार्टनर्शी फरम को कंसीडर किया जाता है ना भी पार्टनर्स को तो इस वहां से बाहर निकलिया आप एक चार्ट अकाउंट पर मेशन हैं ठीक है सबसे पहले हुँन दोनों ने क्यापिटल इंट्रीज कि थी फरस्ट एंट्री क्या से किती प्लसवन कोमर्स में बैंक अकाउंट टैपिक टो डेटल अकाउंट तो डेटल अकाउंट्स पोस्टिंग् आप पॉजिट पार्टी का नाम, खुद का नाम तो आएगा नी, तो पॉजिट पार्टी का, इन्होंने साफ़ेट अकाउंट दिखाया, मैं दोनों का एक ही बगरा रहा हूँ, फर्स्ट वन ने कितने लगाई दे, 30,000, साफिड वन ने कितने लगाई दे, 20, आप सुना, फर वह क्या हुजाएगा, आपके लिए लाइव Tapi T, तो जो जो है, प्रोबिश्यर गांट की अधर्टाक्ट साट में आया है क्या चला जाएगा सेलरी बनती है पीखी तो मैंने क्या लिखा यहां पे बाई सेलरी कि बाई सेलरी कितनी तेदी पीखो 6,000 फिर मैं क्या लिख सकता हूं बाई इंटरस्ट और टैपिटल कितना अठारा सो और बारा सो फिर क्या दिये प्रॉफित बाई प्रॉफित और लोस एप्रो प्रियेक्शन अकाउंट कितने कितने 10,000 और 6,000 डैपिट साइड में क्या किती अमॉंट विड्रोल तो उससे क्या पिटल लाइपिटी फर्म की क्या हो जाए कि कम पहले बाले ने कितने किती हैं पहले बाले ने आठ दूसरे बाले ने दस फिर क्या ने कहा दोगे आप बैलेंस तू बैलेंस सीडी आपको पता होगा नौमिनल अगाउंट को सीना कि फैने इन में क्या करते जाता है?" खतंब लगाउंगे जाता है उसके motherland जोड़ीन क्या जाते हैं 4,800 और 3,200 यह इनकी क्या की? Balancing Figure First one की कितनी आई? 3,800 Second one की कितनी आई? यहाँ पे cut करने के बार यह अपकी 23,200 यह इनके क्या बना दे आपने? Partners के A-N-B के Capit लगओ Portion No. 4 अब जिन नेक्सिट पिक है वो आपका किससे रिलेडिट है? पार्टनर्स की capital से रेटेड़, पार्टनर्स की capital, कितने टाप की capital होती है, fix your or fluctuating capital, दो टाप की capital होती एंगे, ठीक है, अब हम इसके वारे में चलचा करते हैं, अब हम बात करने जा रहे हैं, illustration number 5, जिसमें हम क्या करेंगे, capital relation करना सिखेंगे, और interest order drawing, जहां पर आपको, क्या बागे वन होगा time period के भी आपपर भी या without time period के भी आपपर. Question number 5. A and B are partners sharing profit and usage in the ratio of their effective capital. They had 1,060,000 capital on 1st January. On 1st January. अब आपको क्या निकाल दा है? मैं निकालने जा रहा हूँ. Calculation of Capital Ratio. आप calculate कर रहे हैं. Capital Ratio. ठीक है? चलिए. सबसे तरहें. ये मेरा A. और ये मेरा B. A ने starting में कितनी capital लगाई? 1,00,000. B. ने starting में कितनी capital लगाई? 60,000. अब time period के regarding बात करता हूँ. A. इंट्रिद्यूस एक further capital. 10,000 ये. 1st of 10. January, February, March. इसका मतलब ये capital इसके पास कितने time period रही? 3. फिर इसने 10,000 और लगा दिये. लगाता है तो उसकी capital में add करेंगे और निकालता है तो less कर देंगे. क्योंकि लगाने से फर्म की liability भड़ेगी और निकालने से फर्म की liability कम हो जाएगी. या क्या? अच्छा जी. And another fine subject कब लगाई उसने? 1st July, अब सुनो. April, May, June. ये capital भी कितने time के ले रखे उसने? 3 महिनों के लिए. फिर उसने कितने लगा दिये? 5,000. एक दस में 5 जोड़े. कितने होगे? 1,15. फिर वो 30 September, वो 40,000 निकाल लेता है. तो July, August, September. कितने मेने? 3 मेने. कितने मेने बने? 3 मेने. इसमें उसने कितने निकाल जे हैं हाँपे? आपके 40,000. तो 115 में से 40,000 गए. तो ये कितने बचेंगे आपके? 75,000. ताइम पिरेट खितना रगया? 12 में से 3 गए. ताइम पिरेट कितना रगया? 12 में से 9 मेने गए. ताइम पिरेट कितना रगया? 3 मेने. 3 चोपिए? 12. साल कम्प्रिट. तो अब आप इसकी मंटिप्लाइ केशिए. 1,00,000 की मंटिप्लाइ 3 से 3 लाख. ये इसकी मंटिप्लाइ 3 से 3 तीस. ये कितना आया? 3,45. 55 या? 225. तो टोटल कितने निकल क्या प्तिया इसकी? 12,00,000. ये तो आगी एक ही क्यापिटल. टोटल. अब बी के रिकारणिंग बात करता हूँ. बी ने फर्दर कापिटल 30,000 लगाई. बी इंटेड्यूस फर्दर कापिटल 30,000 कब? 1st जुलाइ को. ओके हैं? उसने 60,000 थे 30,000 जोट दिये. जुलाइ 1st को. जनवरी, फर्वरी, मार्ज, पप्रेल, में जो. 6 मेने. तो यहां पर भी कितने आगे? 6. तो कुछ को 36,000 तो कितने फर्दर के रिकारणिंग पटराणिंग बात करों. तो यह कितना जाएगा? 3,4 जाब, एडल, 3,3 जाब. तो इन दोनों के between जो capital ratio निकल के आएगा वो चार दिन का आएगा इसने मैं को बोला था 12% interest on capital is allowable on and 10% interest on coin is chargeable date of closing 31st December पहले बोला मैं को profit sharing ratio निकाल के दिखाओ फिर मैं को बोलता है interest on capital और फिर मैं को बोलता है interest on coin अब सुनो अगर आप अलग अलग इंटरवल में अलग अलग amount निकालते हो तो उसके लिए कौन सा method best letter आपके लिए date it अगर आप same amount को same interval के दोड़ा निकालते हो तो वहाँ पे simple method आपके लिए appropriate रहता है अगर आप अलग अलग time period पर अलग अलग amount निकालोग तो wait it आप उपर multiply कर चुके हो तिर्फ divide होना बाकिया अगर एक के divide में कितना था 12 तो आप क्या करोगे interest on capital निकालने के लिए क्या calculate कर लो आपक इंटरस्ट on capital इसका भी और उसका भी पहले इसका निकालते हम बारा लाथ रेट कितनी कीवन है हमें 12% और multiply मैं कर चुका हूँ तो इसकी कितनी निकालती है बारा हचार रपे कितनी बारा second one इसकी कितनी थी नाइन लाथ multiply कर चुका हूँ तो जाएगा division में 1 by 12 तो इसकी interest on capital कितनी निकालती है नाइन धाउचार तो इसकी interest on capital कितनी निकालती है नाइन धाउचार तो इसकी interest on capital कितनी निकालती है 9000 अब अब हम calculate करेंगे interest on drawing स्टूडेंट्स मेरी pace के regarding, concepts के regarding, जो मैंने इनकी वीडियो डाली है उसको देखे बिना कभी भी numerical की तरफ मत जाना otherwise आप chartered accountant याप एक gratification accountant बने वाले हो जिससे आप future में बहुत तन पाओगे तो आपको अगर proper manner में accountancy सीखनी है foundation clear करना है तो first of all इस topic से अले जो मैंने इसके concept काले है interstone drawing को calculate कैसे क्या जबता है उसकी सभी मैंतल आपको सीखने जरूरी है चीक है देखिए A, A drawing करता है आपकी one thousand per month at the end of a per month okay A की drawing जो है ending में और B जो drawing करता है वो intervals में करता है एक बार 30th June को और एक बार 30th September को ठीक है देखिए अब A ending में मेरे पास इतना time ही है कि मैं सभी में लोगो प्राफ़र करूँ तो दो महिने लेकिए उनका base लेते हुए आप क्या निकाव दोगे result एक बार January 31st और एक बार December 31st January 31st को कितने months के लिए 11 December 31st को 0 उसके आदे कुछ में बसता divide by 2 कितना आगया 5.5 यह क्या निकला मेरा 80 80 means average time इसके ब्याब पर आपने इसरत निकाव दोगे 12 मिनों के कितने बनी 12,000 rate कितने गिवन है 10% 5.5 5 का point हटाते या बिच्चे क्या जाएगे 0 12 अब आपने क्या किया यह कर्था और यह कर्था इसकी जो इंट्रस्टों प्रोईंट है कितने निकल के आई 500 Second one ने क्या किया था आपके 9,000 3,000 तो आप दोनों का अलगले निकालो 1,000 अब फिर दुहरा कितने निकाल ले थे 5000 तो दोनों का अलगले निकालते ऐड कर दीजिये 1000 1,000 30,000 को कितने मेनों के लिए 6 मेनों के लिए यहां पे 10 by 100 कितने October November December 3 मेनों के लिए यह कितना निकल जाता है 125 तो कोटली कितना निकल जाएगा 175 तो इंटरस्टों ग्रोईंग एक ही बनती है 550 और पी के बनती है आपकी 175 यह हमारा दा कोश्चन नमबर 5 जिसमें हमने पहले चापिटल रेशो निकाला फिर आपने क्या निकाला जाथ चापिटल रेशो इसकी रिक्वार्में उति जा म्यूच कर ले टिवट्वमाइबा नहीं दी हमें पर क्या निकाला जा इंटरस्टों क्या पितन फिर आमें क्या निकाला जा इंटरस्टों ब्रोई सर्वीट है अब चलतें पोश्चन नमबर 6 कि ज़र्च तो आप जिस निटिटेट वेल्सारीज प्रिफ्ग पर नंथ, इंट्र्स तो इजु एआड़गे उड़रेंट पर एनुं, प्रॉफित अब्स हो बिस्टिटेडिट एक्ष आफ्ट अधर द अगॉड़्य अगॉडर्ग बाष्ट केजली आथ, रहीम ने दस जा, लुड़ुड़। एक जो में पार्टने की कापिटल का है फिक्स्ट तो तो जस्ट के टीक्मेंट होगे रिमेंग सबी टीक्मेंट इसमें आपके करेंट एकॉंडेशन चलिए घरते हैं तो मेरे को बोलता है सबसे बले हम पे क्या बनाना है प्रॉफिट और लोस अपरोप्रीशन अगाउंट चलिए किसके जरूद होगे आप करेंट अकाउंट के जरूँगों अब मेरे को बोलता है यहां पे फर्स जनुरी टूसरेंट सिस्टें तो एंडिंग कब होएगी 31st December 2016 को आपने क्या देती टू रहीम्स करेंट अकाउंट सेलरी कितने देती सेलरी हमने देती 400 पर मन तो कितना आप जा 4800 आफ्टर देट यह मेरे को बोलता है इंटरस्ट ओने क्यापिटल तो संड्रीज इसमसा भी पातना आपते हैं इंटरस्ट ओने क्यापिटल किस किस को दे दी राम और रहीम को राम्स करेंट अकाउंट एंड रहीम्स करेंट अकाउंट यह राव दी आपने कितने कितने दी 50,000 का 6% 3,000 and 30,000 का 6% 18,000 आफ्टर देट फिर वो बोलता है मुझे प्रॉफिट्स कितने कीवन हैं हमें प्रॉफिट्स कीवन हैं 30,000 क्या लिखा हमने बाए नेट प्रॉफिट्स एज़ पर प्रॉफिट एंड लोस अकाउंट कितना गया 30,000 यह डाल दिया उसके अपत इंटरस्टों ड्रॉइंग मैंने क्या बताया हुआ है आकर पेपर में आपको ही इंटर्मेंग पर एनव एनवली यह तो इंटरस्टों कौन को ने यह राम करेंट अकाउंट ए रहीम संन्कुर्ण अकाउंट राम के करेंट नहीं किसने की रह थी एट थाउजन औप थाउजन दर्फार्जल्ट टैन तेन थाउजन दर्फार्जन रेट कितनी 6% 6% इंटुमे 6 x 12 इंटो में 6 by 12 1st one, कितने आंगे? यह आंगे 300 2nd one, कितने आंगे? 240 तो यह आपके कितने विगल जी? Total मैंने निकाला Total बजना हमारा 30,540 30,540 To Profit Transfer to Partners Current Account Raheem's Current Account and Raheem's Current Account कितने बनते हैं? यह आयाँ के 10,470 equally 10,470 यह था मेरा कोर्शन No. 6 कोर्शन No. 7 मैं इसको भी ना रभ किया करवाने वाला हूं क्योंकि कोर्शन No. 7 इसी कोर्शन के अप्रदेश्ज है मेरे को बोलता है एक तो Capital Account और एक Current Account में आगे दिखाएं Capital Account का तो कुछ करी नहीं बनता क्योंकि आपकी Capital 6 है तो ज़स्ट Capital दिखाएं जाते है Capital Account में बच्चों वे सारे काम कापे में आपके Current Account है जो यह राम यह रहीम यह राम यह रहीम जाके आपने Capital में अभी अभी इंटर्डीस किया है By Bank Account पहले वाले में कितने लगाएं? 50 दूसरे वाले में कितने लगाएं? 30 तो साल के एंड में हमें अकांट क्या कर जोते हैं? Closing कर जोते है Equalent तो मैंने क्या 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 हो जाएगा? By Balance Medi Carry forward 50,000 and 30 Capital तो जो जिए करना था बच्चे वह सारे काम किस में करे जाएं जाएं? Current Account में Current Account में सबसे तले आपने क्या किया? Appropriation Account में जो Savory दिखा रखी है वो किससे related है? वो रहीम से तो किसको देजेंगे आप? 4800 रहीम को फिर आपने क्या दिया था? Interest on Capital By Interest on Capital Interest on Capital Raam को कितमा दिया आपने? 3000 And रहीम को कितमा दिया आपने? 1800 फिर आपने क्या दिया था? Profits By Profit and Lossum Appropriation Account कितने आए? 10,470 And 10,470 आपने क्या क्या था? Two Drawing Two Drawing और से क्या निका रहा था? Two Interest on Drawing Drawing की कितने आपने दिया? Drawing की दिया रखी है First One की Raam की 8000 And Raheem की 10,000 Interest on Drawing 240 And 300 Clear? अब आप क्या करोगे? इनकी Balancing figure देखाब लोगे Just like Capital Account Balancing figure देखो कितना था है? या तब कर 13,470 और Second One Second One का रहीम का कितना आता है? 17,070 तो Two Balance CD Two Balance CD पहले वाले का Balancing कितना बचा? 5230 और Second One का कितना बचा? 6,770 यह आपने क्या कर दिया? Equiland यह मैंने बना दिया Current Account अब हम Chapter No.8 का Unit No.1 का Last Illustration 8 करने जावे हैं देखें काफी Important Question है है अमारे लिए तो Students अब देखो इस Unit का Last Question Question No.8 8 A & B were Partners in a firm Sharing Profit and Lossage in the Ratio 3 Ratio They admit C for 1 by 6th share और उसको क्या बोले? Guarantee देते होए ते रेशियर को डाई करोड से कम्योंने देगे Total Profits कितने हुए? 9 करोड थी First Case में बहुता है Guarantee is given by a firm अगर firm Guarantee दे रहे गया It means Partners किसी भी टाइब के कोई शिरिंग नहीं देंगे तो firm क्या प्रेकी First Case में? या क्या हमारा Profit & Loss Appropriation Account Particular Amount Particular Amount सबसे पहले Firm किसको देगी? To Siege Capital Account कितना Share की Guarantee दे दे उसको? 2 करोड 50 ले 9 करोड का 1 x 6 और 2.50 जो भी उसमें से कम बनता है अब यह में को बोलता है 9 करोड का 1 x 6 कितना बना? 1.5 करोड और देना कितना था आपको? 2.50 कितना देना था? 2.50 अब भाई 2.50 देना था तो यह तो आपको देना पड़ेगा तो यह तो आपको देना पड़ेगा तो यह ते दिया अब 9 करोड में से 2.50 देने के बाद कितने वस्तियां के? 6.50 वो केंदोनों मेच ले जाएंगे? A और B में किसमे? इन देन आपकेट रेशो तो यह to A's capital account or to B's capital account जो भी इनका शर्कम हुआ है वो फर्म फ्यूचर के चुकाएगे क्योंकि वो फर्म के लिए क्या होने वाली है? लाइब इटी क्योंकि यह कॉंप्रमाज नहीं करने वाले तो यह क्या करती है? यहां पर 6.50 6.50 इन तुमे 3 by 5, इन तुमे 2 by 5, तो एको कितना मिलता है? 9 करोड नपैल लाग 9 करोड नपैल लाग और इसको B को 2 करोड साथ लाग 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो इस तरा क्या करतोगे इनको? पे करतोगे ठीक है, प्रोफिक्स कितने जहाँते? By नप्रोफिक्स कितने देहे? 9 करोड इसी ही के Second Part को अभ़न करते हैं इसको तो वही मिलेगा देने वाला कोन है ए तो किस के शेर में से कट कर देना एक शेर में से कट कर देना आपने क्या लिखा कितना क्या है नहीं करोड ठीक है यह दे दिया उसके बड़ उसके बड़ क्या बोलता है उसके बड़ बोलता है जो आपको सी को देना था दूसीच 9 करोड का 1 by 6 कितना बनता है 1.5 करोड कितना बनता है 1.5 करोड तो यह तो बोल रहे हैं मिलको कितना मिला यहां पे 1.5 करोड पे अब 1.5 करोड की बात करने लग रहे होगा आपस देना कितना था सरीस को आपको 1.5 करोड तो कितने करोड हो गया एक करोड को देखा एक कुम देखा A, आप सुनो, सबसे पहले 9 करोर में से आपके कितने निकालतों 1.5 करोर, कितने निकालतों 1.5 करोर, तो कितने रखे आपके 57 करोर, कितने रखे 57 करोर, वो किसमें डिवर्ड करतों A और B में, किस रेशो कहों के, 3.5 में, 3.5 करोर, 3.5 करोर, अब यह में को बोलता है इसका 3 दिश्व रोल यह कितने के लिए आया? 1 by 6 के लिए. जितने के लिए आया? 1 by 6 के लिए. अब आपने क्या किया? यह करने के बाद टोटल जो आपका बसता है वो A और B के लिए बचेगा. A और B के लिए कितना बचा? A और B के लिए बचा साड़ साथ करोड का 3 x 5 यह कितना बद्दा है साधे साथ करोड का 3 x 5 और साधे साथ करोड का ही 2 x 5 15 पंचे पिछ तर 15 दुनी 30 तीन करोड और यह कितने आगे आपके कितने होगे 9 करोड तो एड टान्सफर्ड फ्रॉं एसे कितने मिल्गे एक करोड उपे इसके कितने होगे, 9 करोड, तो, to age capital account, इसको कितने मिले थे, साड़े, 4 करोड, last, transfer to C, कितने दे दिये, 1 करोड, कितने रगे, साड़े, 3 करोड रुपे, साड़े, 3 करोड रुपे, तो इस तरह, आप क्या करोगे, point number second, point number third में क्या बहुता है, guarantee A और B ने कैसे दी, equally, कितना सा 9 करोड, 9 करोड में से कितना बना, date, कितना रगे, 1 करोड, 50 लाग, इसके share में से काटेगे, 50 लाग, इसके, इसका कितना बचेगा, 4 करोड, इसका कितना बचेगा, 10 करोड, और इसका कितना जाएगा, 10 करोड, इसका कितना जाएगा, 10 करोड, इस तरह, आप क्या कर दोगे, इंटरस्टवन, ट्यापिकल और इंट्रस्टवन गॉन हें के ट्रीट्मेट और गारिंटेट हुए पार्टनर, इसके विगारिंग, कॉंसेट्ट लियर किया और उसके नॉमेरिकल फोश्ट्ट। तो students, next video के लिए, treatment of goodwill के लिए, treatment of goodwill, types of goodwill and nature of goodwill, तो students, next video जिसमें मैं आपको सिखाने वाला हूँ, nature, type, treatments of goodwill in a partnership account में, तो next video के लिए, wait के जेगा, और अगर आपको हमारी video अच्छी लगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा, और बैल आइकन को भी दबा दीजेगा, thank you so much.